मुझे बताते होगे बहुत हर्श हो रहा है कि अब हम Resonance Quota को लेकर आ रहे हैं आपके शहर सिर्चा में अब आपके बच्चे को अपने सपने को साकार करने के लिए आपसे दूर नहीं जाना होगा आपको बस जाना होगा खेरका स्थित आरपी सीनियर सेकेंडरी स्कूल के प्रांगण में जहां पर Resonance Quota की फैकल्टी आपके बच्चे को ट्रेन करेगी भविश्य के डॉक्टर और इंजिनियर बनने में सभी प्रमुक परिक्षा हैं जैसे J-Main, J-Advance, NEET-UG, AIMS, International Olympiad, NTSC, KVPY, CA, CS, CMA, CLAT, Resonance ने गुरवत्ता और मात्रा दोनों में अच्छे परिणाम देकर खुद के लिए एक नाम बनाया है अधिक जानकरी के लिए आप डववाली रोडस तर आरपी सीनियर सेगेंडरी स्कूल विजिट कर सकते हैं या कॉल कर सकते हैं नीचे देगे नमबर पर अब होंगे सपने साकार धन्यवाद अभी 13, 14, 15 को मानिय मुख्या मंत्री जी यहां पर जन्द समवाद के लिए भी आ रहे हैं जिसके अंदर की तीन गाउं जो है हमारे डवाली के और तीन गाउं हमारे कालाम वाली के और तीन गाउं हमारे राणिया के तो टोटल नो गाउं जो हैं उसमें उनका दोरा रहेगा जिसमें वो जन्ता की समस्याएं हैं उनको सुनेंगे और इसके साथ साथ हम उनका समाधान भी करेंगे तो मैं बहुत-बहुत धन्यवाद करना चाहती हूं माने मुख्या मत्री जी जो सदायव हमारे हरियाना को आगे इनागरेशन भी होंगे जो हैं नहीं देखिए यह इनागरेशन आज कर दिया ना कि अगर अगर उन्हों ने कुछ इस तरह से आप यह देखिए यह माननिया मुख्या मंत्री जी को मैं बहुत इस बात के लिए मुबार्क बात देना चाहती हूं कि उद्गाटन को उन्हों जो जनता को समर्पित करना था उनको कैसे आप लोगों के समक्ष्ट समर्पित किया अगर उन्होंने थोड़ा सा भी उनके मन में यह आता तो वो 13 14 15 को यहां पर आ रहे थे वह बहुत बड़ी जन सभा करके और उसके अंदर इसको समर्पित कर सकते थे लोगों को नंबर बन करने में विश्वास नहीं रखते वो लोगों का काम करने में विश्वास रखते हैं अब जो वो 13 14 15 को आ रहे हैं तो वो जन समवाद के लिए आ रहे कि जो हमारी जनता है उनके साथ उनका समवाद होगा उनको जो समस्याएं हैं उनको लगता है धरातल पर कोई ऐसी बात है कि दावनी नहीं देखिए यह वो लोग हैं जो जनता के दुश्मन है जो नहीं चाहते कि जनता का काम हो आप यह बताए कि हम यहां पर मान्य मुख्या मंत्री जी इतने इतने जो हमारे वेलनेस सेंटर हैं उनका उदगाटन कर रहे हैं अगर ऐसे कारेक्रमों का या कि मान्य और इसको को समझती है और इसको कोई तवज्जो देने वाली नहीं है कि गाullon में जाकर आप तोटल तीन दिन का उनका प्रवास ہے और तीन दिन में एक दिन के अंदर जो है वो तीन गाउं को लेंगे और इससे पहले जो है वो एलनाबाद के अंदर माननी है मुख्या मंतरी जी कई बार आ चुके हैं और इसके साथ-साथ पिछली दिनों मलेकां के अंदर जो है जो उनका उनकी रैली थी उनकी जन्द सबाती बहुत बड़ी तो वो एलनाबाद में ही आता होगा तो ये बात नहीं है जिन को टेच कर चुके हैं अल्डेडी वो तो उनको वो उन्होंने इसलिए महसूस किया कि ये जो तीन हमारे विदान समाद के लिए आ रहे हैं अगर आप वैसे देखे तो सिरसाजी ले के अंदर कितन आपके बाद मान्या मुख्यामंत्री जी कभी नहीं आएंगे ऐसी बात तो नहीं है तो बस वे आगे कभी भी आएंगे तो उदर बुलाएंगे अपने से वो compare करें जो उनके समय में होता था किस तरह से माननी है स्वास्ते मंत्री जी बता रहे थे कि नीली पीली गोलियां खिला कर किस तरह से जो हमारे स्वास्ते मंत्री जी और मानने मुख्या मंत्री जी किया रहे हैं आप हालाद देखें जो पहले होते थे किस समय वो बता रहे हैं कि एक पंखा चलता था और करके कम से कम 300-400 की लाइन लगी रहते थे आज आप देखी कि A1 क्लास के जो हमारे PSC CSC जो नए बन रहे हैं वो बिल कोई देखें बीजेपी का संगठन बीजेपी का कार्या करता जो है वो 24-7 तयार रहते हैं हमारे जिल्या देखें हमारे पास बैठे हैं हमारे जो है कितने बरिश निता हमारे पास बैठे हुए तो बिल्कुल एकदम 24-7 हमारा कार्या करता जो है आप आज ना उस कर दीए कल पर जो वहां पर मैंने संगठन के जो भी हमारे कार्या करता है और जो आम जनता है उनका जो मैंने उत्साहा जो जोश देखा तो मुझे पूरी उमीद है कि वहां पर भारती जनता पार्टी अपना पर्चम लेराएगी क्योंकि पहली बार जिस तरह से हमने ये एक्सपेरिमेंट किया और हमने हर्याना के अंदर पहली बार कमल के फूल के निशान के उपर हम चुनाव लड़े तो आपने देखिए ना कि सिर्सा के अंदर जनता ने कितना भरपूर हमें सयोग किया और तीन लाख दस हजार के मार्जिन से हम यहां से जीते तो इसलिए जनत इंतजार करते कि कब कमल का फूल आए और हम उस पर महर लगाएं जलंदर में भी यही हाल है हमने अब तक वहां पर जो एलाइंस हमारी पार्टी थी उनके सिंबल पर ही हम चुनाव लड़ते थे पहली बार हमने वहां पर कमल के फूल पर निशान के उस पर चुनाव लड़ तो दिल्ली पुलिस में फायर दर्ज हो गई उनकी एक मांग थी कि हमें सेक्योरिटी प्रवाइड होनी चाहिए उनको सेक्योरिटी प्रवाइड की गई है मुझे यह लगता है कि अब इसके अंदर राजनीती गुस गई है जो दूसरी राजनीति पार्टियां है वो उन ब को फायर दर्ज हुई है उसके तहट पूरी इंवेस्टिकेशन होने के बाद दूद का दूद और पानी का पानी होना जाए देखिए यह पुलिस जो है यह अगर अगर ऐसा कुछ है पुलिस किसी भी तरह की कोताही बढ़तेगी तो उसको इस चीज का ऑफिसर जो है उनको मैंने आपको कहा कि यह काम पुलिस का है प्रशाशन का काम है पुलिस जो है वो किस तरह से काम करती है किस तरह से क्या इन्वेस्टिकेशन करती है तो यह यह उसके उपर निरवर करता है जी बहुत अच्छा वहां पर मानने हैं परधान मंत्री जी की जिस तरह की रेलियां रही वहां पर और जिस तरह से वहां पर लोगों का एकदम से जन सलाव उमठ बड़ा उनको सुनने के लिए तो मुझे पूरी उम्मेद है कि आने वाले समय में करनाटक में भी हमारा बहुत अच्छा पर देशन रहेगा